करनाल से निकलने वाली ड्रेन नंबर एक एक बार फिर किसानों के लिए आफत साबित हुई है। कल रात ये ड्रेन अचानक कैरवाली गांव में टूट जाती है और आसपास के करीब चार से पाँच एकड़ में खड़ी घास व धान की फसल बर्बाद हो जाती है। आप देख सकते हैं ये वो ड्रेन नंबर एक है जो कल रात जिसमें दरार आई थी और आप देख सकते हैं कि कितने बड़े क्षेत्र में खड़ी फसल जो है इस गंदे पानी की वजह से तबाह हो चुकी है। ये पहला मामला नहीं है कि जब ये नाला टूटा हो और किसानों को इसका खामियाजा भुगतना पड़ा हो। ये स्थिति हर साल, साल में दो बार, साल में तीन बार इस तरह की बनती है जब किसानों को इस नाले की वजह से अपनी फसल जो है बर्बाद होते देखनी पड़ती है। सीधे कुछ किसान हैं, उनसे बात करेंगे कि क्या आ, कुछ सुधार हो पाया है, क्योंकि जिस तरह से सरकार या प्रशासन की तरफ से दावा किया गया था कि इसकी निकासी का प्रबंध किया जाएगा। पहले तो हालात जान लेते हैं। क्या नाम है सर आपका?
मलखान है जी।
तो मलखान जी, क्या स्थिति है अभी? पहले यहाँ जाने क्या हुआ है यहाँ?
यहाँ हर साल का यही काम है जी।
हम्म
हर साल हमारी फसल डूब जाए, हमारे को कोई भी पैसा नहीं दिंदा, ना पूछता कोई भी भी क्या नुकसान होया थारा।
हम्म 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 तो कल कल क्या हुआ यहाँ?
कल यहाँ तो यहाँ पहले इन हमने कहा अभी इसने करड़ी कर दो, यहाँ था हल्की आया, इन्हें गौर नहीं करी, सारा दिन मशीन यहीं खड़ी रही और जो इसमें हटका दोबारा माटी लगा दी, ये टूटे को नहीं थी।
हम्म हम्म तो जैसे टूटी है तो कितना नुकसान हुआ है यहाँ?
नुकसान तो चार पाँच किलो में हो गया जी।
चार पाँच के।
हाँ,
तो ये कोई पहली बात नहीं है, पहली बार ऐसा नहीं हुआ।
ये कम से कम चार पाँच साल से नहीं हो रहा जी।
हम्म
गेहूं की फसल भी मर जाए और धान की फसल भी मर जाए, हमारी घास फूस भी मर जाए।
हम्म तो जिस तरह से अभी कह रहे थे कि इसके सुधार का काम चल रहा है, करीब तेरह करोड़ की लागत से दोबारा बनाई जा रही है, क्या टिक पाएगी?
ये लागत तो लग रही है जी, ये कुछ तो ठेकेदार हैं जो ये लापरवाही से काम कर रहे।
हम्म जी
ये दो महीने गुजर गए यहाँ इसके काम करते करते, जो जो सही टाइम पर काम करते अब तक इसका काम पूरा हो जाता।
हम्म तो अभी जो बनाया हम देख रहे हैं कि ये इतना मजबूत है?
नहीं है जी, इससे पहले मजबूत ज़्यादा था, हमने अपने आप मजबूत ज़्यादा कर रखा था, हर साल मजबूत कराना जी।
हम्म कुछ और किसान हैं, उनसे ही बात करेंगे कि वो किस तरह देखते हैं कि ये नाला कितना खतरनाक है किसानों के लिए।
भाई साहब नाला तो खतरनाक है ही, हम तो इससे दुखी हो गए।
हम्म
पिछली बार भी मेरे छः किले जीरी के बिल्कुल धान के ख़त्म हो गए थे।
हम्म
पटवारी के पास भी गए, लिखवाया भी, नहर विभाग के पास भी गए, फिर भी किसी ने कुछ नहीं किया। आड़ बंधवाई, चालीस पैंतालीस हज़ार रुपये लगा दोबारा आड़ पर माटी लगवाने पे। ये भी इन्होंने पाड़ के कच्ची कर दी, दोबारा फिर टूट गई, फिर ये नुकसान हो गया हमारा। और जो किसी को कहते हैं कोई नहीं आता हमारे पास, भाई ये है कि भाई आपको मिलेगा, आपका खर्चा खर्चा बढ़ेगा, कोई नहीं आता।
हम्म
प्लस हम इसकी गाय भी देते हैं, गाई देने के बावजूद भी हमारा कोई कोई सुनवाई नहीं है,
हम्म तो आज एसडीएम वगैरह कोई अधिकारी कोई आए थे यहाँ?
कोई नहीं आता।
कोई नहीं आज ही यहाँ तक।
हाँ, हम ही धक्के खा के जाते हैं और जो कभी बोल देते हैं तो पाँच चार घंटे के लिए हमारे पास जे भी जी भेज देते हैं कि जी खुश हो जाएगा इनका, और उसके बाद कोई नहीं टंडवाल करता है।
तो अभी जिस तरह से आ, काम चल रहा है यहाँ पे, कितनी मजबूती है?
मजबूती कुछ नहीं जी, जो ठेकेदार है जी लापरवाही से काम करा हुआ है।
हम्म।
यहाँ यहाँ नहीं, आगे भी टूटा हुआ है, पीछे भी टूटा हुआ है। मतलब पैसे बनाने की मशीन है, जहाँ से रेता निकलता है रेता बेचते हैं, माटी निकलता है माटी बेचते हैं, जहाँ उनको ठीक लगता है वो काम कर रहे हैं, जो ज़रूरी था वो नहीं हुआ अभी तक।
तो अब जिस तरह से ये दोबारा से बना रहे हैं, कितनी मजबूत है? करोड़ों रुपए खर्च हो रहे हैं इस पे तो।
मजबूत कुछ नहीं जी, इससे ज़्यादा मजबूत तो हमारी थी पहले जी,
इसका कोई भी मजबूरी नहीं।
हम्म।
अब तो कुछ भी मजबूत नहीं। जो थोड़ा पानी और आ गया तो ये पानी सूखना ही नहीं, ये ये नहीं इससे आगे भी डूबेंगे जी पाँच सात दस किले जी।
हम्म। तो ये करोड़ों रुपए खर्च होने के बाद क्या लगता है कि यहाँ के किसानों की जो दिक्कत है वो उसका समाधान हो पाएगा?
हाँ, हमको तो लगता नहीं जी।
हम्म।
ये गंद निकलता पानी की सुनवाई आगे होती जी, ये गंद ही नहीं निकलने का पानी की सुनवाई कैसे होगी? ये जो सुख समुंदर है इसमें पानी रुक रहा है, इसकी वजह से फिर इन पर जोर होना, ये टूटनी है।
हम्म। कुछ और किसान हैं, उनसे भी बात करेंगे, क्योंकि ये दिक्कत आज से नहीं है, करीब तीस वर्षों से इस क्षेत्र के किसान, एक दर्जन गांवों के किसान इस समस्या से जूझ रहे हैं। उनको हर साल अपनी फसल जो है वो बर्बाद करनी पड़ती है इस नाले की वजह से। तेरह करोड़ की लागत से निर्माण किया जा रहा है ड्रेन नंबर एक और ड्रेन नंबर दो के प्रोजेक्ट को जोड़ने का, लेकिन विभाग दावा कर रहा है कि निर्माण लगभग पूरा हो चुका है और निर्माण किस स्तर का है वो आपको हम दिखा रहे हैं कि कितना मजबूत है। सरकार ने तेरह करोड़ रुपए इस पर खर्च किए हैं। जी, क्या नाम है आपका सर? आप तो देवी सिंह जी, क्या हालात है?
देवी सिंह है जी।
पहले तो हालात जो हम जानना चाहेंगे, क्या हालात है?
हालात तो खराब ही खराब है जिम्मेदारों की जी, हर एक जगह यहाँ तो जी।
हम्म हम्म
यहाँ कोई काम ही नहीं करना आंदा, जो यहाँ पानी टूटा है वो कोई नहीं यहाँ कार्रवाई करता।
हम्म
हर साल यहाँ से फसल तो डूबा ही डूबा हमारी तो।
हम्म। तो अभी जिस तरह से काम चल रहा है तो लगता है कि ये कुछ सुधार होगा इसमें?
अभी तो होता नहीं जी,
हम्म
हमको तो कोई
अभी नहीं होता सुधार कोई।
हम्म। कितना मजबूती से काम हो रहा है?
मजबूती को नहीं आई जी अभी, अभी कोई मजबूती नहीं आया, कच्ची आड़ है, क्या पता काम चलेगा ना चलेगा, पानी भर गया, बरसात चल रही है, अब मजबूती नहीं होती।
हम्म हम्म। तो डिपार्टमेंट तो ये कह रहा है कि काम पूरा हो चुका है।
कहाँ हो रहा है जी, वो तो दिखने लग रहा है जी, सारी आड़ कच्ची पड़ी है, ले अपना टूट गई है, ले देखो कितना नुकसान हो रहा है जमींदारों का, कोई भी नहीं आ रहा यहाँ तक तो।
तो बिल्कुल देखिए, जिसके जो विभागीय अधिकारी हैं, जिस काम को पूरा होने का दावा कर रहे हैं, ये उसकी सच्चाई है। आप देख सकते हैं कि क्या स्थिति है। तेरह करोड़ रुपए इस प्रोजेक्ट पर खर्च किए गए हैं।
इरिगेशन ने कि ड्रेन नंबर एक और ड्रेन नंबर दो को जोड़ा जाएगा ताकि करनाल से निकलने वाले गंदे पानी की निकासी हो सके, लेकिन ये हालात हैं, इस तरह का काम हुआ है जो अभी से ही इसमें दरारें आनी शुरू हो गई हैं और काम के नाम पर भी मात्र खाना पूर्ति की गई है, क्योंकि इतनी मजबूत ये दिखाई नहीं दे रही ड्रेन कि इस पर तेरह करोड़ रुपए की भारी भरकम राशि खर्च की गई हो। तो ऐसे में सीधा और बड़ा सवाल है कि ड्रेन नंबर एक और ड्रेन नंबर दो को जोड़ने का जो प्रोजेक्ट है वो भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ चुका है। ऐसे में ज़रूरी है कि इस पूरे प्रोजेक्ट की जांच की जाए और जो ठेकेदार यहां पर काम कर रहे हैं, जिस तरह से किसानों का आरोप है, एक बड़ी धांधली यहां पर इस नाले के निर्माण को लेकर की गई है। करोड़ों रुपए का यह प्रोजेक्ट था, लेकिन बात की जाए गुणवत्ता की, वो यहां पर दिखाई नहीं दी। करनाल से Mahendra Singh, India news Haryana.